सावन में फूल से भी ना करें यह 10 कम वरना पछताना पड़ेगा। नमस्कार दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे, मंगल में होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ही खास होने वाली है, तो वीडियो में अंत तक बन रहे कुछ खास जानकारी हम आपके लिए लेकर आए हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आज का यह वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद लगे, थोड़ा सा भी आपके लिए यूजफुल लगे, तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर लिखिएगा, ताकि महादेव की कृपा आप पर और आपके पूरे परिवार पर बनी रहे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं सावन के इस पवित्र महीने में हमें क्या-क्या कार्यों से बचना चाहिए, क्या-क्या कार्य ऐसे हमें संकेत दिए गए शास्त्रों में जो करने से बिल्कुल बचना चाहिए। इससे नेगेटिव प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता है और एक सच्चे और ईमानदार भक्तों को हमेशा ही इस चीज़ का पालन करना चाहिए। तो लिए बिना समय बर्बाद किया एक एक करके मैं आपको 10 चीज़ बताऊंगा जो कि सावन में आपको नहीं करना चाहिए। इसमें से जितनी चीज़ हो सके आपको करने से बचना चाहिए। अगर कुछ जो भी हो तो फिर कुछ करना चाहिए इनमें से। तो सबसे पहले तो मांसाहार से सबको ही बचना चाहिए। यह कोई ज़रूरी चीज़ तो है नहीं, इसमें आप जोड़ी बच सकते हैं मांसाहार। और जो लोग शराब का सेवन करते हैं उन्हें भी नशे की लत से बचना चाहिए, शराब पीने से बचना चाहिए। हो सके तो प्याज लहसुन का भी सेवन न करें। दूसरा, सावन के महीने में भूल कर भी शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। किसी भी नशे का कार्य होता है वर्जित होता है। कुछ लोग कावड़ यात्रा होगा करते हैं तो उसमें नशे का प्रयोग करते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, यह भी गलत है। दूसरा, भगवान शिव के शिवलिंग पर तांबे के लोटे से दूध अर्पित ना करें, या तो सावन के महीने में क्या कभी भी नहीं करना चाहिए। तांबे के लोटे से दूध और पित्त नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब भी तांबे का सहयोग दूध से होता है तो बीज का निर्माण होता है और इस बात को वैज्ञानिक भी मानते हैं। तो तांबे के लोटे से भूल कर भी दूध को अर्पित नहीं करना चाहिए। चौथ, इस महीने में साग सब्जी अभी पत्तेदार सब्जियों का सेवन नहीं करना चाहिए। मूली और बैगन से भी बचना चाहिए। बैगन को हमारे शास्त्र में अशुद्धि सब्जी माना गया है, तो ऐसे में बैगन का सेवन करने से भी बचना चाहिए। पांचवा, पास ही और सड़े गले खाद्य पदार्थों से बचना चाहिए, क्योंकि इस समय में क्या होता है, बहुत सारे संक्रिया एक्टिवेटेड होते हैं, क्योंकि बरसात का मौसम होता है और ऐसे में नहीं ज़्यादा होने के कारण बहुत सारे बैक्टीरिया जो है वह पहले से ही एक्टिव होते हैं, तो ऐसे भी।
जवाब बासी और सड़े गले खाने का सेवन करने से है तो बीमारी होने की संभावना ज्यादा होती है। छाता चीज सावन के महीने में दही खाने से भी शास्त्रों में वर्जित किया गया है। अधिकतर घरों में आप देखते होंगे कि दही का सेवन नहीं होता और लाख कर भी भी नहीं बनाते हैं, क्योंकि करियर में भी दही डाली जाती है। सातवां, कहाँ से के बर्तन में भोजन करने से इस समय बचना चाहिए। कहाँ से में भी तांबे की तरह ही रिएक्शन होता है। ऐसे में कुछ हमने इसे हमें बचाना होता है, तो ऐसे में कहाँ से के बर्तन में भोजन नहीं करना चाहिए। सावन के महीने में 3 यह सोना वर्जित है। दिन में बिस्तर का त्याग करना चाहिए। वैसे भी जब भी कोई भी काम करते हैं तो अगर दिन में सोते हैं तो उसका प्रभाव नेगेटिव पड़ता है। दिन में सोने से बचना चाहिए। एक बात का आपको और ध्यान रखना है कि कभी भी शिवलिंग पर हल्दी या फिर सिंदूर का चढ़ावा नहीं करना चाहिए। माता पार्वती को हल्दी और सिंदूर चढ़ता है, लेकिन भगवान शिव को नहीं चढ़ता है। भगवान शिव को उसके हृदय सफेद चंदन लगा सकते हैं। दसवां और सबसे अंत में बताऊंगा, सावन के महीने में अगर आपके दरवाजे पर गए या बेल आए तो उसे भगाएं नहीं, उसे कुछ ना कुछ खाने का जरूर दें, क्योंकि बैल को मनाना भगवान शिव के सवारी नंदी का अपमान माना था। तो मुझे उम्मीद है इन 10 चीज़ों में से ज़्यादातर चीज़ आप करेंगे इस सावन के महीने में, इनका ध्यान आप ज़रूर रखेंगे। तो इसी तरह के वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार। हर हर महादेव।